Assalam o alaikum, welcome back to my channel AR's kitchen recipes and vlog. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं brownies या chocolate cake, आप इसको बोलें। बहुत ही आसान तरीके से ये बनता है, सिर्फ एक अंडा डालकर हम लोग बनाएंगे बिना किसी मेहनत के, और बहुत ही कम सामान इसके अंदर हम यूज़ करेंगे। किस तरह हमने इसको बनाना है और क्या-क्या चीज़ें हमें इसके अंदर ऐड करनी है, बहुत ही सॉफ्ट और मज़ेदार बनकर ये तैयार होती है। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो, सबसे पहले इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ सके। हम लोग एक, अ, कोई सा भी बर्तन ले लेंगे जिसके अंदर हमने ब्राउनी या केक को बेक करना है। उसके अंदर हम लोग थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, ब्रश की मदद से या हाथ की मदद से इसको ग्रीस कर लेंगे। उसके ऊपर हम लोग लगा लेंगे butter पेपर इस तरह से और इसको हम लोग साइड पे रख देंगे। इसके बाद हम लोग ले लेंगे मैदा। मैदा आप कोई सा भी ले सकते हैं, मैं ये वाला मैदा यूज़ कर रही हूँ। खुला मैदा भी यूज़ कर सकते हैं, पैकेट वाला कोई सा भी आपके पास हो वो आप ले सकते हैं। दो कप मैं यहाँ पर दो से ढाई कप तकरीबन मैं छान लूँगी, जितना चाहिए वो जितना चाहिए फिर मैं आपको बताती रहूँगी वीडियो के अंदर ही। एक अंडा हम लोग सबसे पहले शामिल कर लेंगे बॉल में। उसके बाद हम लोग एक कप चीनी ऐड कर देंगे। मैं वही नॉर्मल चीनी ऐड कर रही हूँ, आप किसी भी चीनी भी ऐड कर सकते हैं। इसके अंदर एक कप ऑयल मैं ऐड कर दूँगी, एक से डेढ़ चम्मच मैं इसके अंदर वनीला एसेंस की ऐड कर दूँगी। आधा चम आधा सॉरी आधा कप मैंने इसके अंदर अभी दूध ऐड किया है, मेरे पास बड़ा वाला मग था। अगर आपके पास छोटा वाला मग हो तो एक कप आप भर के ले लें। आधा कप मैंने अभी ऐड कर दिया है। और अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है, मुझे जल्दी थी तो मैंने इसलिए ये यूज़ कर लिया। आप हाथ से भी इसको अच्छे से बीट कर सकते हैं। इतना बीट करना है कि इसका कलर चेंज हो जाए। यहाँ पर कलर चेंज होने के बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया है मैदा। दो कप मैदा, ये वाला मैदा है, कोई प्याली मैदा कोई सा भी आप ले सकते हैं। सारा मैदा मैंने ऐड नहीं किया, सिर्फ दो कप मैदा ऐड किया है और थोड़ा सा मैंने बचा लिया था इसके अंदर से। और साथ में मैंने आधा कप इसके अंदर या आधा कप या आधी प्याली इसके अंदर कोको पाउडर और आधी चम्मच मैंने इसके अंदर नमक, दो चम्मच मिल्क पाउडर, कोई सा भी मिल्क पाउडर आप डाल सकते हैं। मैंने ऑलपर का मिल्क पाउडर लिया है। इसको अच्छे से हम लोग मिक्स कर लेंगे। अच्छे से पहले इसको हम छानेंगे, उसके बाद हम इसको मिक्स करेंगे। हाथ से मिक्स कर लें या बीटर बीटर ले लें, जो भी आपको आसानी हो। इसके बाद मैंने ये वाली चॉकलेट ली है, आप कोई सी भी चॉकलेट ले सकते हैं। मैं सारी इसके अंदर ऐड नहीं करूँगी, थोड़ी सी मैं इसके अंदर दो से तीन चम्मच इसको मैं कद्दूकश कर लूँगी और इसको जो है दूध डाल के थोड़ा सा गर्म करूँगी और ये मेल्ट हो जाएगी, वो हम इसके अंदर डाल देंगे। अगर आपको डालना है तो आप डाल दें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। ये डालने से बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है इसके अंदर। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप आ, मिल्क पाउडर नहीं डालें, अगर है तो आप डाल दें। इससे बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है ब्राउनी में या chocolate cake में। इसके बाद हम थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर, अगर आपको हार्ड लग रहा है इसका मिक्सचर तो आप दूध डाल दें। मुझे हार्ड लग रहा था तो थोड़ा सा मैंने दूध ऐड कर दिया है।
इसको हम मिक्स कर लेंगे। बेकिंग पाउडर ये वाला भी आप यूज़ कर सकते हैं, मैं साशे वाला यूज़ कर रही हूँ, खुला बेकिंग पाउडर है वो, और ये साशे वाला है तो मैं एक साशा इसके अंदर तकरीबन एक चम्मच भर के हम डाल देंगे। हर चीज़ को छान के डालना ज़रूरी होता है, नहीं तो केक अच्छे से बेक नहीं होता है। उसके बाद हम लोग आधी चम्मच इसके अंदर बेकिंग सोडा ऐड कर देंगे। ये देखें, ये गुठलियाँ जो इसके अंदर बनती हैं ये केक को ख़राब करती हैं लाजमी, इसीलिए हमें हर चीज़ को छान के ऐड करना है। इसके बाद हम लोग अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। हाथ की मदद से मिक्स करना है, अब मशीन का काम नहीं है। लास्ट में अच्छा सा इसका मिक्सचर रेडी हो चुका है, ये आप देख सकते हैं। अब हम इसको डाल देंगे बर्तन में, मोल्ड में, और इसको अच्छे से सेट करके oven में बेक कर लेंगे। मैंने बहुत सारी वीडियोस में बताया है कि पतीली में किस तरह से बेक करना है। आप चाहें तो पतीली में बेक कर सकते हैं, चाहें तो oven में। मैंने तकरीबन इसको 20 से 25 मिनट के लिए रख दिया है oven में बेक होने के लिए। उसके बाद मैंने थोड़ी और चॉकलेट ले ली है और दूध डाल के इसको अच्छे से ये देखें मैं मिक्स कर लिया था मैंने गर्म करके। चॉकलेट सिरप हमारा वहाँ पे रेडी था। केक आप मैंने यहाँ पर तकरीबन 25 मिनट के बाद चेक किया था तो थोड़ा मुझे कच्चा लग रहा था, मैंने 5-10 मिनट के लिए और रख दिया। ये देखें इस तरह से अब टूथपिक आपके निकले तो समझ जाएं केक थोड़ा कच्चा है। अब 5-10 मिनट के बाद मैंने दोबारा चेक किया है तो ये देखें बिल्कुल टूथपिक जो है वो साफ़ निकल रही है, तो इसका मतलब है केक हमारा रेडी है। केक को ठंडा होने के लिए रखने रखने के बाद जो है, केक ठंडा करने के बाद हमने ऊपर से इसका बटर पेपर इस तरह से उतार के इसको हम कट कर लेंगे चॉकलेट सिरप डालकर। केक को पहले हम ठंडा होने देंगे, अगर हम गर्म टाइम पे निकालेंगे तो केक जो है वो टूट जाएगा। और जब हम इसको निकालेंगे तो चारों तरफ से छुरी से इसको काट कर साइडें इसकी फिर हम निकालेंगे ताकि केक जो है वो चिपके नहीं उससे और अच्छे से निकल जाए। उसके बाद आप कुछ भी ऐड करना चाहते हैं ऐड कर सकते हैं इसके ऊपर। जो साइज़ आप इसको देना चाहते हैं, छोटा बड़ा, वो आप दे सकते हैं। ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह बहुत ही सॉफ्ट और मज़ेदार हमारी यहाँ पर ब्राउनी बनकर तैयार हुई थी। बच्चे जो हैं काफ़ी टाइम से बोल रहे थे कि मम्मा chocolate cake या ब्राउनी हमें बना दें, तो सोचा आपके साथ भी वीडियो शेयर करूं। ये देखिए माशाल्लाह बहुत मज़ेदार और सबको बहुत पसंद आई थी। इसका टेस्ट बेकरी से बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, ये आप देख भी सकते हैं, एकदम से सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है। एक दफ़ा आप भी इनको बनाकर सब बच्चों को दें, इंशाल्लाह सबको बहुत पसंद आएगी, बड़ों की बच्चों की सबकी फेवरेट होती है ये। आपको मैं टेस्ट करके भी दिखा सकती हूँ अंदर से कि कितनी सॉफ्ट और अच्छी बनकर तैयार हुई थी।
उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक करिएगा, चैनल पर न्यू है तो उसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।